जी नमस्ते, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। तो जिस ये प्लांट जो देख रहे हो इसका नाम है ऑक्सालिस tregularis या फिर इसको बटरफ्लाई नाम से भी जानते हैं। तो इसको आप बल्ब से ग्रो कर सकते हो। बल्ब से ग्रो करोगे तो मतलब बल्ब से ही इसको ग्रो किया जाता है, बीज से इसको ग्रो नहीं किया जाता जहाँ तक मुझे पता है। और इसके फूल देखिए, इतने प्यारे प्यारे फूल। और ये फूल ना सुबह दस या साढ़े दस ग्यारह बजे के करीब खिलता है, उससे पहले ये खिला ही नहीं रहता। आ, ये ना सुकड़ क्या बोलते हैं, मुरझाया सा रहता है। जब दस साढ़े दस होता है फिर धीरे धीरे इसके फूल खिलते हैं और शाम को भी ये मुरझा जाता है। ये दूसरे दिन फूल खिलता है। इसके फूल दो तीन दिन चलते हैं, लेकिन ये फूल के कारण नहीं, अपनी पत्तियों के कारण जाना जाता है। आप देख ही सकते हो कितनी प्यारी पत्तियाँ दिख रही हैं। ऐसा लग रहा है जैसे बहुत सारी बटरफ्लाई एक छोटे से गमले में बैठी हुई हैं। जब ये पत्तियाँ ना हवा से जब लहराती हैं ना तो और भी बहुत प्यारी दिखती है, जैसे बहुत सारी बटरफ्लाई आपके गमले में के पास मंडरा रही हो, किसी फूल में बैठी हो। तो ये दूसरे दिन का प्लांट था, जब फूल तो यहाँ नहीं दिख रहे हैं, दूसरे दिन मुरझा गया था। तो ये प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट के लिए यूज़ कर सकते हो। हैंगिंग बास्केट के लिए भी बहुत अच्छा प्लांट है। आप इसको ब, आ, इसको ना बल्ब से ग्रो कर सकते हो। बल्ब आता है इसके आते हैं इसके, और ना ये आप जैसे ऑनलाइन भी इसके बल्ब सर्च कर सकते हो, इसके बल्ब आपको मिल जाएंगे। आप बल्ब से इसको ग्रो कर सकते हो, या फिर नर्सरी में ये पौधा आपको मिले तो आप आ, इस पौधा ही खरीद सकते हो, या फिर आप बोलोगे कि बटरफ्लाई का बल्ब मिलेगा क्या करके, तो वहाँ भी मिल जाएगा आपको। और इसके बल्ब को डिवाइड करके ना आप बहुत सारे गमले बना सकते हो। जैसे ये तो अभी एक दो बल्ब होंगे, जैसे ये एक गमले में रखा होता है ना तो अपने आप थोड़ा सा बढ़ता जाता है ये बल्ब। तो ना उस बल्ब को आप डिवाइड कर लेना, उसके बाद फिर बहुत सारे गमले आप लगा सकते हो। आप छोटे से गमले में भी लगा सकते हो इसको, बड़े से गमले में भी लगा सकते हो, लेकिन छोटे गमले में लगाओगे ना तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। और बड़े से गमले में लगा रहे हो तो कम गहरा वाला जो <coughs> सॉरी मेरा गला ख़राब हो गया। <clears throat> तो ना जैसे बड़े से गमले में लगाओगे ना तो कम गहरा वाला जो गमला है ना उसमें लगाओ तो ज़्यादा बेटर रहता है इसके लिए। और इसकी पानी की बात करें, जैसे पानी सूख गई है ना तब इसमें पानी दीजिएगा। ओवर वाटरिंग करेंगे ना तो बल्ब गलने का खतरा रहता है, तो उसका ध्यान रखिएगा। जैसे ओवर वाटरिंग होगी ना तो जो इसकी पत्तियाँ देख रहे हो ना, जो इसके ब्रांच है वो अपने आप टूटना चालू हो जाता है, तो आप जान डालोगे कि ओवर वाटरिंग हो गई है। जब मिट्टी सूखे तब इसमें पानी दीजिएगा। और हाँ, जैसे मिट्टी सूख गई है तो पानी ज़रूर दीजिएगा। जैसे मिट्टी सूख गई है और पानी नहीं दे रहे हो ना तो ये पत्तियाँ ना सुकुड़ पत्तियाँ ना लटका देता है, तो आपको पता चल जाएगा कि पानी की भी कमी हो गई है। तो मैंने दो दिन तक इसमें पानी नहीं दिया था तो इसकी पत्तियाँ लटक गई थी। तो मैं वो क्लिप आपको थोड़ी देर में दिखाती हूँ, मैं उसका क्लिप ऐड करूँगी तो मैं बताऊँगी कि कैसा हुआ था।
तो ना पानी जैसे मिट्टी सूख गई है तो ज़रूर पानी दीजिए इसमें और ओवर वाटरिंग बस मत करिएगा। और हैंगिंग बास्केट के लिए बेस्ट प्लांट होता है। हैंगिंग बास्केट में जब आप लगाओगे तो हैंगिंग बास्केट में जब हवा चलेगी तो ऐसा लगेगा बहुत सारी तितलियाँ मंडरा रही हैं आपके गमले के आसपास और ऐसा दिखता है। और इसकी मिट्टी की बात करें तो मिट्टी की, <coughs> मिट्टी हमेशा वेल्डन मिट्टी ही तैयार कीजिए। कोई भी प्लांट के लिए वेल्डन मिट्टी तैयार कीजिए, लेकिन जैसे बल्ब वाला पौधा है तो उसके लिए मिट्टी ज़रूर क्या बोलते हैं वेल्डन मिट्टी ज़रूर तैयार कीजिए तो पौधा जितना पानी ज़रूरत रहेगा उतना आपके गमले में पानी रुकेगा और बाहर पानी बाहर निकल जाएगा, जो एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल जाएगा। तो इसमें ना ओवर वाटरिंग के कारण पौधा ख़राब होने का ख़तरा रहता है तो इसके लिए ज़रूर ध्यान दीजिए कि वेल्डन मिट्टी तैयार कीजिएगा। और धूप की बात करते हैं इसको तो धूप मेरे घर में इस गमले में दो या दो घंटे की ही धूप ही पड़ती है, बाकी एकदम फुल फुल लाइट में रहता है। लाइट पूरा पर्याप्त आता है, इसमें पर्याप्त आती है लाइट, लेकिन ना धूप इसमें दो घंटे में ही आती है तो फिर भी ये प्लांट चल रहा है। तो आप आप लाइट वाले जगह हम इसको रख सकते हैं जहाँ एक घंटे या दो घंटे की धूप आती हो। अब मैं तो इसको धूप में नहीं रखा है क्योंकि यहाँ पर मेरे को बहुत अच्छा लगता है जहाँ पर मैंने यहाँ इसको रखा है। यहाँ पर मैंने कलर ऐड किया है मतलब और दो तीन जो पर्पल कलर है उसको के पौधे हैं उसको रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर मैंने इसको रख दिया है। तो इसमें ना लाइट कम आती है, लाइट नहीं धूप इसमें कम आती है, बट लाइट पूरी तरह से आती है इसमें। तो ऐसी जगह आप रखिए जहाँ पूरी लाइट आती हो, इस आ, मतलब धूप ना हो, हो ना हो लेकिन लाइट पूरी आनी चाहिए इस प्लांट में। और खाद जैसे ना मैंने गोबर खाद महीने में अभी तक मैंने महीने में ही इसको दिया है गोबर खाद। गोबर खाद ना लिक्विड फॉर्म में दिया है, बाकी तो मैंने दूसरे खाद को डाला नहीं है। तो गोबर जितनी भी पत्ती वाले पौधे रहते हैं ना, मैं उसमें गोबर खाद लिक्विड फॉर्म में डाल देती हूँ तो प्लांट अच्छे से चल जाता है। तो आप इसमें वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हो, वर्मी कंपोस्ट। और ये देखिए जब मैंने इसमें पानी देना भूल गई थी, दो दिन तक पानी नहीं दिया था, तो ये प्लांट कुछ इस तरह से हो गया था। <clears throat> प्लांट मरा तो नहीं था लेकिन पत्तियों को एकदम सुकड़ा दिया था, सुकुड़ गया था। फूल खिले थे लेकिन पत्तियाँ एकदम सुकुड़ सी गई थी और एकदम धूप थी उस दिन ना, मतलब इसमें धूप तो कम आती है लेकिन मौसम एकदम गर्मी वाला था उस दिन, तो इस कारण ये प्लांट एकदम जल्दी से सूख गया था। दो तीन दिन मैंने नहीं दिया था, हाँ तीन दिन मैंने पानी नहीं दिया था, तो ना ये प्लांट ऐसा हो गया था। तो मैंने फिर समझ गई थी कि पानी देना है इसमें। और हाँ ये देखिए इसकी ऑक्सलिस की एक और वैरायटी है जो हरे कलर में आती है, इसके फूल सेम खिलते हैं। ये शाम का टाइम था तो इसकी पत्तियाँ ना गोल गोल आती है, लेकिन ऑक्सलिस की वैरायटी ही है। और एक ऑक्सलिस और आती है जो घास होती है, जो एकदम वो बीज से अपने आप ग्रो होती है और एकदम घना ही होती जाती है, कहीं भी उगाती है वो। तो ये ऑक्सलिस है जो आजकल एक वायरल वीडियो भी नहीं आया है कि बीज से अटैक करता है तो वो ये वाला प्लांट है और ये भी ऑक्सलिस की वैरायटी है। तो ये देखिए शाम के समय का ऑक्सलिस है तो कितनी प्यारी दिख रही है, ऐसा लग रहा है जैसे तितलियाँ बैठी हुई हैं शाम को अब किसी गमले में और थोड़ा सा लाइट का भी दिक्कत हो रहा है तो ऐसे ही दिख रहा है कि तितलियाँ बहुत सारी गमले में बैठी हुई हैं। तो ये प्लांट बहुत ही प्यारा प्लांट है, आपके गार्डन में कलर ऐड करेगा तो आप इसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। और प्लीज़ मेरे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।